Good evening traders, hello everyone, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं Adani Power Limited का शेयर है। देखिए अभी फिफ्टी नाइन रुपीज सेवेंटी फाइव पैसे पे वर्क कर रहा है, टेन परसेंट का मूवमेंट दिखाया है ये। तो ये अडानी का छोटा बम कितना पावरफुल है, इसकी प्रोफाइल से लेके इसके चार्ट सब कुछ हम रिव्यू करेंगे, क्वार्टरली रिजल्ट का कंपैरिजन भी करेंगे। तो मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल SUBSCRIBE कर लें, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं। Adani Power Limited का शेयर देखिए अभी फिफ्टी नाइन रुपीज सिक्सटी पैसे पे क्लोज हुआ है, टेन परसेंट की मूवमेंट देके दिसंबर फोर को। ईपीएस माइनस में वन पॉइंट टू चल रहा है। मार्केट कैपिटल one hundred seventy four point one four billion rupees है। डिविडेंड यील्ड ये Company प्रोवाइड नहीं करती है। आइए इसके फाइनेंशियल कंडीशंस के बारे में जान लेते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको मार्केट कैपिटल बताया ही one hundred seventy four point one four billion rupees है। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज नाइन्टी टू है। नंबर ऑफ शेयर होल्डर जो है तीन लाख से भी ऊपर है। एवरेज वॉल्यूम देखिए शानदार है, टेन डेज का twenty eight point eight eight three million rupees है। फिफ्टी टू वीक हाई जो है सिक्सटी फाइव रुपीज नाइन्टी फाइव पैसे है। फिफ्टी टू वीक लो जो है तेईस रुपीज है। मतलब Company ने आ, आपको शानदार लगभग ट्रिपल परसेंट से ज़्यादा का, मतलब तीन सौ गुना से ज़्यादा रिटर्न प्रोवाइड किया है। अगर इस तरीके से देखा जाए फिफ्टी टू वीक लो से अगर फिफ्टी टू वीक हाई के बीच में देखा जाए तो। बैलेंस शीट देखिए इसका नेट डेप्ट एमआरक्यू जो है six hundred nineteen point three seven seven billion seven point two billion rupees है। टोटल एसेट एमआरक्यू जो है seven hundred seventy six point seven seven billion rupees है। देखिए फ्रेंड्स, मैं इसमें आपको इतनी गजब चीज़ बताने वाला हूं जो को जो कि आपको एक्साइटेड कर देगा इसमें invest करने के लिए। देखिए मंथली रिटर्न जो है sixty four point eight seven percent है, ईयरली रिटर्न माइनस में है थ्री पॉइंट। Company जल्दी ही कर लेगी कवर, इतना मैं कंफर्म देता हूं कि ये भी अब प्लस में आपको दिखाई देगा, तो माइनस में थ्री पॉइंट फाइव सिक्स परसेंट है। रिकवरी रेट इसका बहुत शानदार चल रहा है, तो जरूर से ये कर लेगी। अब आइए इसके क्वार्टरली रिजल्ट जो कि मैं आपको बोलने वाला था कि बहुत हैरान करने वाले और बहुत ही शानदार हैं। तो देखिए डिफरेंस देखिए सितंबर क्वार्टर का और जून क्वार्टर का। सितंबर में रेवेन्यू देखिए seventy seven point four nine billion rupees है, लास्ट ईयर के मुकाबले थर्टी परसेंट की ग्रोथ, जबकि जून में देखिए फिफ्टी टू बिलियन रुपीस था, लास्ट ईयर के मुकाबले गिरावट थी। नेट इनकम देखिए माइनस में six point eight two billion rupees था जून के जून के क्वार्टर रिजल्ट में, और अब देखिए net income twenty two point two eight billion rupees plus में, लास्ट ईयर से तो निन्यानवे सौ गुना ज़्यादा की तेजी आई है इसमें। तो ये बहुत शानदार रिकवरी है जो कि आपको आने वाले अभी भी शेयर में देखिए ग्रोथ कितना शानदार कप की तरह रिकवर किया है। अभी हम लोग चार्ट पे जब बात चार्ट व्यू करेंगे तो मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊंगा। नेट प्रॉफिट मार्जिन देख लीजिए, लास्ट टाइम में माइनस में था, इस टाइम पे प्लस में आ चुका है, तो 28% में इसमें भी ग्रोथ आई है। ऑपरेटिंग इनकम भी काफी अच्छी इंक्रीज हुई है। देखिए लास्ट क्वार्टर में वाई एन वाई पे तो माइनस में थी 69.62%, फिर उसके बाद जो इनकम आई थी जून क्वार्टर की वो 6.06 बिलियन रुपीस थी। इस बार का देखिए सितंबर में 32.15 बिलियन रुपीस, लास्ट टाइम से 450 गुना ज्यादा। तो ये हो गई बहुत शानदार बात। कैश ऑन हैंड जो है वो भी इंक्रीज हुआ है 16.18 बिलियन रुपीस, 39% लास्ट ईयर से ग्रोथ। कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू जो है 20% घटा है, 32.92 बिलियन रुपीस हुआ है। तो इस तरीके की इसकी शानदार revenue, net income, net margin, operating income में ग्रोथ हुई है बहुत शानदार लास्ट ईयर के मुकाबले और लास्ट क्वार्टर से शानदार रिकवरी। अब देखिए आइए इसकी प्रोफाइल के ऊपर बात कर लेते हैं। जो जानते नहीं Adani Power किस फील्ड में वर्क करती है कंपनी, उसके बारे में जानना बहुत जरूरी है। तो जो सेक्टर यूटिलिटी का आ जाता है, इंडस्ट्री इलेक्ट्रिक यूटिलिटीज में है। तो Adani Power Limited देखिए thermal power based producer है, जनरे, जनरेटर और ट्रांसमिशन करता है इलेक्ट्रिसिटी का under term of power purchase agreement, जो कि इंडिया में ऑल ओवर देखिए इसके जो मेन है, मतलब जो पावर प्रोजेक्ट के मेन है, जैसे Gujarat हो गया, महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटका हो गया, तो इस तरीके का। और इसके पास कोल बेस्ड trade भी है, तो ये भी बहुत अच्छी प्लस एक चीज निकल के आ जाती है। तो आपको अगर कंपनी का कुछ डिटेल पता करना रहेगा आपको अच्छे से, तो आपको थर्मल बेस्ड पावर का एक चीज हो गया, ऊपर से कोल का भी trade करते हैं, व्यापार करते हैं, तो ये भी आपको ध्यान में रखना चाहिए। कंपनी जो फाउंड की गई थी अगस्त 22, 1996 में, हेडक्वार्टर Ahmedabad इंडिया में है। देखिए तो इस तरीके से इनकी ये जो वर्क फील्ड है, थर्मल बेस्ड ये पावर प्लांट है, जिसकी मैं आपको अभी इमेज दिखा रहा हूँ। तो इस तरीके का दिखता है, वेल मैनेज्ड, वेल मेंटेन्ड कर रखा है इन्होंने सब कुछ अभी। अब देखिए जो बेसिस में आपको ब्रीफ में बता देता हूँ कि कैसी इनकम आई थी, क्योंकि अभी तो हमने डिफरेंस पे बात कर लिया। तो देखिए जैसे कि इसमें आपको ब्रीफ में बोलूँ तो मैं नेट प्रॉफिट जो है 22.82 बिलियन रुपीस हुआ है, जबकि लास्ट ईयर का देखें तो twenty thirty eight point eight million rupees हुआ था। मिलियन और बिलियन में देख लीजिए क्या डिफरेंस आया है। तो इस तरीके से आपको पता लगता है कि कितनी शानदार ग्रोथ आई है लास्ट ईयर से। तो इस बार कंपनी आपको जब ग्रोथ आई है तो शेयर का प्राइस तो ग्रोथ दिखाएगा ही, तो जैसा कि दिखा भी रहा है। अभी हम लोग चार्ट देखेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। देखिए ऑपरेशन जो है रेवेन्यू आया है। Revenue from operation 77.49 billion rupees versus last year था 59.16 बिलियन रुपीस। तो ये हो गई इसकी ब्रीफ में। अब देखिए जो टेक्निकल कॉल निकल के आती है, जो हम लोग मोस्ट पॉपुलर इंडिकेटर होते हैं उससे डिसाइड करते हैं कि बायर्स को बाई सेल होल्ड क्या करके चलना चाहिए। उससे पहले चार्ट व्यू जो कि आपको मैं बताने वाला था, तो ये देखिए कप जैसा बन रहा है डाउन से। अब देखिए अचानक से जो ये मैंने ग्रीन सर्कल में लगा रखा है, ये ग्रोथ आई है चार्ट में, इतनी शानदार बाइंग आई है जो कि काफी टाइम से रुकी थी। और देखिए दो चैनल बना रखे हैं मैंने जो फिल फिल करके, तो ये जो अभी करंट प्राइस पे चल रहा है वहां पे भी एक बार बना था 2020 जहां पे लिख रखा है उसके डायरेक्ट ऊपर देखिए तो वो वाला, उसके बाद जुलाई से लेके नवंबर तक का भी एक बार बनाया था, तो जो इसको ब्रेक कर चुका है। ये इसके अंदर में छोटी छोटी कैंडल्स बन रही थी, मतलब सपोर्ट रेसिडेंट काफी क्लोज क्लोज थे, बट अब शेयर इतना अच्छा इंक्रीज कर चुका है, सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव रुपीज तक जा चुका है। तो ये आपको जल्द ही ये बहुत अच्छा शानदार 75 भी दिखाने वाला है। तो जो पहले से बाई करके रखे हैं या जो इसमें जुड़ने वाले हैं, कंपनी का आपने रिजल्ट और फाइनेंशियल कंडीशन देख लिया तो आप बेझिझक इसमें बाई करके चल सकते हैं, और जो पहले से बाई करके चल रहे हैं उनको होल्ड करने की ही सलाह रहेगी। Thanks guys for watching this video. अगर आपका इस शेयर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट में जरूर मेंशन करिएगा। थैंक्स.